तो यार ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है उन सभी बच्चों के लिए जो यूपीटीयू काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। जैसा कि लाइक सत्रह तारीख से तुम्हारा रजिस्ट्रेशन की डेट थी, रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुके हैं। कल ही कल रात में यूपीटीयू की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यूपीटीएसी, उस पर एक टेंटेटिव शेड्यूल आया है। हम एनालाइज कर रहे होंगे कि लाइक क्या पूरा प्रोसेस होने वाला है round one, round two, round three का, कैसे आपको लाइक चॉइस फिलिंग वगैरह करनी है, पूरी प्रोसेस क्या होने वाला है उसका हम इस कंप्लीट वीडियो में डिस्कस कर रहे होंगे। तो बात करते हैं अगर हम शेड्यूल की, तो registration of payment of fees, document upload, right, ये तुम्हारा ग्यारह लाइक जून से लेकर सत्रह जुलाई तक था, ये क्लोज हो चुका है, ठीक है। एमबीए की बात करूं तो एमबीए का भी क्लोज हो चुका है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अट्ठारह तारीख तक तुम्हारे हो जाएंगे, जिनके भी अभी तक डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं हुए हैं तो ये डॉक्यूमेंट वेरीफाई तुम्हारे क्या नाम है हो जाएंगे, राइट। इसके बाद रिस्पॉन्ड टू क्वेरीज, जो भी तुमने डाउट्स डाले होंगे उन्नीस तारीख तक तुम्हें उन सबका रिप्लाई मिल जाएगा। Document verification of response to query, वही सारी चीजें हैं। अब मेन इंपॉर्टेंट जो आता है कि online choice filling and locking, choice filling तुम्हारी कब से होने वाली है? तो यार देखो, चॉइस फिलिंग तुम्हारी तीस तारीख से, तीस जुलाई से तुम्हारी चॉइस फिलिंग स्टार्ट होने वाली है। और तुम्हारे पास देखो ऑलमोस्ट तीन चार दिन का ही टाइम रहेगा, क्योंकि तीन तारीख को तुम्हारी चॉइस फिलिंग की डेट खत्म हो जाएगी। यानी कि जो भी तुम्हें चॉइसेस फिल करनी है वो तीस तारीख से लेके तीन तारीख के बीच में करनी है। ट्राई करना कि तीस, इकतीस, एक, दो वाली डेट में ही फिल करने, क्योंकि लास्ट के एक दिन पे बहुत इश्यू आता है यूपीटीएससी की वेबसाइट में, ठीक है। तो जो पहले राउंड की चॉइस फिलिंग होने वाली है वो तीस तारीख से लेके तीन तारीख के बीच में होने वाली है, और फर्स्ट राउंड का जो सीट अलॉटमेंट होने वाला है वो पांच तारीख को होने वाला है। इसके बाद क्या प्रोसेस होता है, अगर तुम्हें सीट अलॉट हो जाती है उस केस में तुम्हें ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज पे करना होता है यूपीटीएससी की वेबसाइट पे, वहां पे तुम्हें ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज पे करना होता है as a seat acceptance fees. अगर तुम जनरल ओबीसी कैंडिडेट हो या ईडब्ल्यूएस से हो तो बीस ट्वेंटी थाउजेंड तुमको पे करना होगा, एससी एसटी से हो तो उस केस में तुम्हें ट्वेल्व थाउजेंड पे करना होता है as a seat acceptance fees for UPTU counselling, ठीक है। सीट एक्सेप्टेंस फीस होती है कि सपोज तुम्हें जो सीट मिली है तुम उसे लेना चाहते हो और आगे फर्दर अब तुम्हारा प्रोसेस क्या होने वाला है, तुम फ्रीज करोगे या फ्लोट करोगे। फ्रीज का मतलब होता है कि भाई मुझे जो सीट मिल गई, मुझे जो सीट अलॉट हो गई, मुझे वही चाहिए, ठीक है। सपोज तुम्हें जेएसएस नोएडा में सीएस अलॉट हो गई, तो तुम्हें जेएसएस नोएडा में अगर सीएस ही चाहिए, तुम्हें अपग्रेडेशन में नहीं जाना है, तो उस केस में तुम फ्रीज चूज कर रहे होगे। और अगर तुम्हें लगता है कि नहीं जेएसएस नोएडा में तुम्हें सीएस अलॉट हो गई, उसके ऊपर तुमने बीआईटी झांसी की सीएस फिल की हुई है और तुम्हें अपग्रेडेशन में जाना है, उस केस में तुम फ्लोट का ऑप्शन चूज कर रहे होगे। जो ऑनलाइन विलिंगनेस का तुम्हारा टाइम होगा ये पांच तारीख से लेकर सात तारीख के बीच में होगा। If in case तुम कोई ऑप्शन नहीं चूज करते हो उस केस में तुम्हारी सीट ऑटो फ्रीज हो जाएगी, मतलब जो सीट तुम्हें अलॉट हुई है वो तुम्हें अलॉट कर दी जाएगी, फिर तुम नेक्स्ट राउंड में उसको चेंज नहीं करवा सकते हो, ठीक है। इसके बाद राउंड टू की बात करें तो यहाँ पे देखो तुम्हें चॉइस फिलिंग जो भी तुम्हारी है उसमें अल्टरेशन करने का चांस मिल रहा होगा, लाइक तुम कुछ कॉलेजेस अगर तुमने मिस कर दिए हैं तो वो ऐड कर सकते हो, या फिर जो तुम्हें चॉइसेस तुमने फिल की हुई है उसको थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हो। फिर उसको लॉक करने का टाइम होगा, तो जो वो डेट है वो आठ तारीख से लेके दस तारीख, यानी तुम्हें ऑलमोस्ट सिर्फ मान के चलो एक दिन मिल रहा होगा, ठीक है, एक दो दिन मिल रहा होगा ये प्रोसेस करने के लिए। राउंड टू के हम सीट अलॉटमेंट की बात करें तो बारह तारीख को आ जाएगा। इसके बाद सेम ऑप्शन वही ऑनलाइन विलिंगनेस, फ्रीज फ्लोट तुम्हें क्या करना है।
बारह से लेके पंद्रह के बीच में तुम्हें अपने ऑप्शन चूज करने पड़ेंगे। इसके बाद सपोज किसी को पहली बार सीट अलॉट हो रही है, ठीक है, किसी को पहली बार सीट अलॉट हो रही है, उस केस में फिर से उसे बीस हजार पे करना होगा, बारह हजार पे करना होगा, डिपेंडिंग अपॉन कैटेगरी। बट अगर तुमने फर्स्ट राउंड में तुम्हें सीट अलॉट हो गई थी, तुमने सीट एक्सेप्टेंस फी पे कर दी थी, ठीक है, तो उस केस में तुम्हें दोबारा फिर से कोई भी फीस नहीं पे करनी है, ठीक है। अब सपोज यहाँ पे तुम्हें मन करता है या नहीं मुझे यूपीटीयू से नहीं लेना, तुम सपोज एमपी से हो, तुम्हें एमपीडीटी में तब तक कोई अच्छा कॉलेज अलॉट हो गया जो तुम्हें चाहिए था, तो तुम्हें यूपीटीयू की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करना, तुमने बीस हजार पे तो कर दिया था। अब उस केस में अगर तुम्हें रिफंड चाहिए तो तुम रिफंड के लिए ऑनलाइन विड्रॉ के लिए अप्लाई कर सकते हो। जनरल वालों के पांच हजार कट के पंद्रह हजार आ जाएंगे, बाकी जो कैटेगरी थी एस सी एस टी उनका तीन हजार कट के नौ हजार वापस आ जाएंगे। ये प्रोसेस होने वाला है तुम्हारा बारह से लेके पंद्रह तारीख के बीच में। तीसरा राउंड हो जाएगा, ठीक है, ये आखिरी राउंड होने वाला है जहां पे तुम चॉइस फिलिंग में चेंज कर सकते हो, चॉइस फिलिंग में अल्टरेशन कर सकते हो। ये तुम्हारा आखिरी राउंड होने वाला है, ठीक है। Last option to change the choices, the choices filled will also be treated for the further round including internal sliding. जो तुम्हारा इंटरनल स्लाइडिंग का राउंड होगा, जो चॉइसेस तुम इस राउंड में फिल कर रहे होगे वही सेम चॉइस तुम्हें इंटरनल स्लाइडिंग में भी देखने को मिलेगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है कि तुम चॉइस फिलिंग अच्छे से कर रहे हो, चॉइस फिलिंग में कोई मिस्टेक नहीं कर रहे हो। अभी मैं तुम्हें आगे बताऊंगा अभी कि चॉइस फिलिंग कैसे करनी है, क्या क्या टूल्स तुम यूज कर सकते हो अपनी चॉइस फिलिंग को परफेक्ट करने के लिए, ठीक है। सीट अलॉटमेंट राउंड थ्री का आने वाला है बीस तारीख को, ठीक है। बीस तारीख को तुम्हारे सीट अलॉटमेंट आ जाएंगे, ठीक है। ये लास्ट राउंड होने वाला है जहां पे तुम विड्रॉ वगैरह निकाल सकते हो, ठीक है। Payment of seat confirmation same, अगर लाइक तुम्हें पहली बार सीट अलॉट हो रही है इस राउंड में तो तुम्हें सीट एक्सेप्टेंस फी पे करनी होगी, ठीक है। ऑनलाइन अगर तुम विड्रॉ करते हो, सपोज अब तुम्हें लगता है कि नहीं यार हो गया यूपीटीयू काउंसलिंग से मुझे कॉलेज नहीं मिल रहा, मुझे नहीं लेना, तुम्हें किसी और अच्छी काउंसलिंग में मिल गया है, आईपीयू में मिल गया या एमपीडीटी में मिल गया या जैक में मिल गया, कहीं भी कॉलेज अच्छा मिल गया है यूपीटीयू के कंपेरिजन में, उस केस में ये आखिर मतलब तुम विड्रॉ कर सकते हो। और विड्रॉ पे यहाँ पे देखो जनरल से हो तो दस हजार वापस आ जाएगा और S C S T category से हो तो छह हजार तुम्हारा वापस आ जाएगा। इस केस में देखो mandatory physical reporting at the allotted institute for freeze candidate up to round three. अब ये क्या होने वाला है, राउंड थ्री में जिन्होंने भी फ्रीज का ऑप्शन चूज कर लिया, round one, round two, round three, जिन्होंने भी यहां तक फ्रीज का ऑप्शन चूज कर लिया है उनके लिए मैंडेटरी फिजिकल रिपोर्टिंग है, ठीक है। कि फिजिकल रिपोर्टिंग कैसे, लाइक फिजिकल रिपोर्टिंग इस राउंड में तुम्हें मैंडेटरी जाके जो भी तुम्हारा अलॉटेड इंस्टीट्यूट है, सपोज तुम्हें जैसे अलॉट हुआ या तुम्हें अजय कुमार गर्ग अलॉट हुआ, तो तुम्हें जो भी रिस्पेक्टिव इंस्टीट्यूट अलॉट हुए हैं वहां पे जाके फिजिकल रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। और अगर तुम रिपोर्ट नहीं करते, अगर तुम उस कॉलेज में जाकर रिपोर्ट नहीं करते हो तो तुम्हारा जो भी सीट है वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद राउंड फोर का सीट अलॉटमेंट आने वाला है, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा कि यहां पे ऑटो फ्रीज हो जाएगा।
मतलब ये आखिरी राउंड होने वाला है, राउंड फोर तुम्हारा आखिरी राउंड होगा यूपीटीयू काउंसलिंग का, जहां पे सब चीजें ऑटो ऑटो फ्रीज हो जाएंगी, तुम्हें जो भी सीट अलॉट हुई है वो तुम्हें लेनी ही पड़ेंगी, इसके अलावा तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। अगर तुम्हारा नया अलॉटमेंट हुआ है, सपोज तुम्हें राउंड फोर में ही पहली बार सीट मिल रही है, तो payment of seat confirmation fee for new allotment if any, physical reporting of freeze candidate at the allotted institution in case of non reporting, तुम्हारा वो कैंसिल हो जाएगा, लाइक जो भी सीट। मतलब राउंड फोर के बाद मैंडेटरी है, अगर तुम्हारा तुमने राउंड फोर में फ्रीज चूज किया, सजेशन मेरा ये रहेगा कि राउंड फोर में जाके फ्रीज ऑप्शन चूज करो, ठीक है। अगर राउंड फोर में तुमने फ्रीज चूज किया, उस केस में तुम्हें फिजिकल रिपोर्टिंग करना मैंडेटरी है, जो भी इंस्टीट्यूट अलॉट हो रहा है तुम्हें। डेट क्या है? डेट तुम्हारी 27 से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त है, ठीक है। ये शेड्यूल तुम्हें यूपीटीएससी की वेबसाइट पे मिल जाएगा। ये शेड्यूल थोड़ा बहुत चेंज भी हो सकता है, बट मोस्ट प्रॉब्ली चांसेस है कि शेड्यूल यही फॉलो होने वाला है, ठीक है। बाकी इसकी लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, तो वहां से भी चेक कर सकते हो। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, यूपीटीएससी काउंसलिंग को लेकर कोई भी डाउट आ रहा है, तुम्हें जानना है कि कौन सा कॉलेज किस रैंक में मिल जाएगा, या तुम्हें एक एक्सपर्ट से बात करने की जरूरत है कि हाँ भैया मतलब किसी से आप बात कर लो कि कौन सा कॉलेज सही है नहीं सही है, वो सारी चीज़ें, उस केस में तुम Profile Analysis Form दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वो फिल कर सकते हो। हमारी टीम तुम्हें रीच आउट कर लेगी, जो भी तुम्हारी हेल्प होगी वो कर देगी, ठीक है। इसके बाद बात करें राउंड फाइव की। राउंड फाइव में तुम्हारा इंटरनल स्लाइडिंग राउंड होता है, ठीक है। बट इंटरनल स्लाइडिंग राउंड जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट या गवर्नमेंट एडेड जो cell like government funded institutions होते हैं उसके लिए होता है, प्राइवेट के लिए नहीं होता है, ठीक है। ऑनलाइन विलिंगनेस तुम्हें डालनी पड़ती है इंटरनल स्लाइडिंग के लिए। Allotment for internal sliding in colleges, seat vacancy for special round, ठीक है। सारा प्रोसेस तुम्हारा सत्ताईस से लेकर इकतीस के बीच में होने वाला है। और ये देखो, इंटरनल स्लाइडिंग सिर्फ उन बच्चों के लिए ही होगी जो तुम्हारे जिन्होंने फिजिकल रिपोर्टिंग की हुई है। और इंटरनल स्लाइडिंग मतलब होता है, सपोज किसी गवर्नमेंट कॉलेज, आईआईटी लखनऊ की बात करता हूँ, किसी को मैकेनिकल मिली हुई है, ठीक है, और सीएस में एक आध सीट बची है, ईसी में एक आध सीट बची हुई है इनकी, तो उस केस में इंटरनल स्लाइडिंग का एक प्रोसेस होता है कि बच्चा अप्लाई करता है कि मुझे ऊपर की ब्रांचेस चाहिए सेम कॉलेज में, ठीक है, तो वहां पे वो पूरा प्रोसेस कंडक्ट किया जाता है। इसके बाद बात करें तो जो स्पेशल राउंड वन होते हैं, round six, round seven, special round देखो फॉर जो स्पेशल राउंड सिक्स होता है for non private institution with vacant seat, जो भी तुम्हारे नॉन प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, मतलब प्राइवेट इंस्टीट्यूशन इस राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे होंगे, जो नॉन प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है उनके लिए तुम्हारे स्पेशल राउंड ये कंडक्ट किए जाते हैं। तो ये तुम्हारा पूरा शेड्यूल होने वाला है यूपीटीयू काउंसलिंग का। मेन इंपॉर्टेंट ये है कि तुम्हारा तीस से लेके तीन तारीख के बीच में जो चॉइस फिलिंग होने वाली है ये तुम्हारी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है। अब बात करते हैं भैया, सारी चीजें ठीक है, चॉइस फिलिंग वगैरह करनी कैसे है, मुझे कैसे पता चलेगा कि किस रैंक पे मुझे क्या कॉलेज मिल रहा होगा, ठीक है। उस केस में तुम्हें क्या करना है, तुम्हें Studentkhabri डॉट कॉम पे जाना है, ठीक है। Studentkhabri डॉट कॉम पे तुम जाओगे, तुम्हें एक ऐसा होम पेज दिख रहा होगा, राइट। ये तुम्हारे पास एक होम पेज आ गया।
तुम्हें प्रिडिक्टर्स के सेक्शन पे जाना है, UPS double E UPTU predictor पे आना है, गो टू प्रिडिक्टर्स करोगे। अब तुम्हें जो भी रैंक अलॉट है तुम्हारी, सपोज दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पांच लाख, छह लाख, यूपीटीयू एक ऐसी काउंसलिंग है जहां पे तुम्हें दस लाख, ग्यारह लाख तक भी कॉलेज मिल जाएंगे अगर तुम सिर्फ कॉलेज देख रहे हो। गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएंगे अगर तुम थोड़ा सा ब्रांचेस से कॉम्प्रोमाइज कर लोगे। और एक एवरेज कॉलेज अगर तुम्हें चाहिए ही चाहिए कि हाँ यार भैया कॉलेज ही लेना है, मुझे ड्रॉप नहीं लेना है, कोई ऑप्शन नहीं है, उस केस में भी तुम्हें एक डिसेंट, मतलब डिसेंट भी नहीं कह सकते, बट हाँ एक एवरेज कॉलेज तुम्हें मिल जाएगा। अब मैं बात करता हूँ सपोज कैसे इसको यूज करना है। सपोज मेरी दो लाख रैंक है, ठीक है, मैंने कैटेगरी सेलेक्ट कर ली ओपन। अब मुझे पता चल जाएगा कि यहाँ पे मेरे पास कौन कौन से ऑप्शन, दो लाख रैंक में मुझे I R T Allahabad government college है, इसमें सिविल इलेक्ट्रिकल ये सारी ब्रांचेस मिल रही हैं। ए बी एस में मुझे सारी C S C course, C S C related branches मिल जाएंगी। मैं बात करता हूँ जी एल बजाज में मुझे यहाँ पे भी C S C, C S C course सारी ब्रांचेस मिल जाएंगी। इसके बाद जे एस एस में मुझे इलेक्ट्रिकल जैसी ब्रांचेस, इलेक्ट्रॉनिक जैसी ब्रांचेस मिल रही होंगी। राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज मैनपुरी है, वहाँ पे तुम्हें C S S, C S related branches मिल जाएंगी। अजय कुमार गर्ग में तुम्हें सी एस सी रिलेटेड या I T branches देखने को मिल जाएंगी, गलगोटिया में मिल जाएगी, काइट में मिल जाएगी। तो तुम इस टूल का यूज कर सकते हो Studentkhabri डॉट कॉम पे जाके। मैं तुम्हें ऐसे ब्लैक में एक बार दिखा दूँ डार्क मोड में, ठीक है। तुम्हें कुछ नहीं करना है, Studentkhabri डॉट कॉम पे जाओ, वहां पे अपनी रैंक एंटर करो प्रेडिक्टर के सेक्शन में जाके और देख लो कि तुम्हारे पास किस किस कॉलेज के चांसेस होने हैं। थोड़ा सा कट ऑफ में वेरिएशन आने वाला है इस बार, क्योंकि देखो जोसा के कट ऑफ लोग आए हुए हैं तो थोड़ा सा वेरिएशन आने वाला, बट तुम्हें एक पूरा टूल आइडिया दे देगा कि तुम्हें क्या बेस्ट पॉसिबल कॉलेज के चांसेस हैं मिलने के, ठीक है। इसके बाद तुम्हारे पास चॉइस फिलिंग के लिए, जैसे मैंने बात की कि चॉइस फिलिंग के लिए क्या बेस्ट ऑप्शन होने वाला है, ठीक है। चॉइस फिलिंग के लिए देखो यूपीएस डबल ई यूपीटीयू का तुम्हारा चॉइस फिलिंग टूल है। तुमने टूल पे गए, मैं तुम्हें बताता हूँ कि कैसे तुम्हारी चॉइस फिलिंग बहुत ईजी कर दी गई है, ठीक है। तुमने सपोज डाल दिया पांच लाख रैंक, कैटेगरी सेलेक्ट कर ली ओपन, जनरेट चॉइस लिस्ट। अब देखो यार यूपीटीयू की काउंसलिंग में मोस्टली बच्चे गलती क्या करते हैं कि गलती यार देखो मैं इंजीनियरिंग कॉलेज की बात करूँ, सत्तर अस्सी नब्बे इंजीनियरिंग कॉलेज हैं यूपी में, ठीक है। हर कॉलेज में एडमिशन लेना वर्थ इट नहीं होता, कुछ दस पंद्रह बीस ऐसे कॉलेज होंगे जिसमें एडमिशन लेना वर्थ इट है, इसके अलावा कोई ऑप्शन तुम वर्थ इट नहीं होता है उतना। मैंने ऑलरेडी इस पे वीडियोस बनाई हुई कि कौन कौन से कॉलेजेस है गवर्नमेंट, कौन कौन से कॉलेजेस है प्राइवेट, जिसमें तुम एडमिशन ले सकते हो अगर तुम यूपीटीयू काउंसलिंग का टारगेट कर रहे हो। लिंक उसकी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हो। अब मैं बात करता हूँ, देखो ऐसे तुम्हें वहां पे आठ सौ नौ सौ चॉइसेस दिखने वाली हैं, ठीक है। सेम ऐसे तुम्हें वहां पे चॉइसेस दिखने वाली होंगी, थोड़ी सी यूआई चेंज होगी, तुम्हें ये सारी चॉइसेस वहां पे देखने को मिल रही होंगी। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अपनी रैंक डाल दी, कैटेगरी डाल दी, सेलेक्ट यूजिंग एआई कर दिया, व्यू पे क्लिक कर देना है। यहां पे तुम्हें तीन कलर में कॉलेज दिख रहे होंगे, रेड, येलो, ग्रीन। रेड वो कॉलेजेस होने वाले हैं जिनके चांसेस है कि तुम्हें 99% नहीं मिल रहे होंगे। येलो में वो कॉलेजेस आ जाएंगे जिनके 50-50% चांसेस होंगे, मिल भी सकते हैं, नहीं भी मिल सकते हैं। ग्रीन में वो कॉलेजेस आ रहे होंगे जिसके ऑलमोस्ट 99% चांसेस तुम्हें मिल जाएंगे, ठीक है। अब जिसको रेड में जो कॉलेजेस हैं वो मुझे नहीं मिल रहे हैं, येलो पे जाता हूँ, ग्रीन पे जाता हूँ, तो ग्रीन में मुझे अजय कुमार गर्ग की ईसी ब्रांच मिल रही है पांच लाख रैंक पे। एबीएस इंस्टीट्यूट मेरठ का सीएस मिल रहा है, महामाया कॉलेज है, सब देखो बीच में कुछ इसमें तुम्हें ऐसे भी कॉलेज देखने को मिलेंगे जो हम सजेस्ट नहीं करते एडमिशन लेना। हमने इसको इस टूल में इसलिए डाल रखा है कि ये देखो यार यूपीटीयू काउंसलिंग में तो ये पार्टिसिपेट करने ही वाले हैं। बहुत सारे बच्चे सपोज ऐसे भी होते हैं जो मथुरा से हैं, कानपुर से हैं, लखनऊ से हैं, उनको वहां से बाहर निकल के नहीं जाना। अब उनको जानना था भैया मेरे पास वहां पे क्या ऑप्शन है, तो उस केस में हमने ये सारे कॉलेजेस इसमें इंक्लूड किए कि भैया ठीक है यार वहां पे तुम्हारा क्या ऑप्शन है, क्या क्या तुम कॉलेज देख सकते हो, किस रैंक पे क्लोज होता है, वो सारी चीजें इन्फॉर्मेशन देने के लिए हमें वो चीज यहाँ पे टूल में अपने रखना पड़ा, ठीक है। अब तुम्हें लगता है कि नहीं भैया सारी चीज तो ठीक है, मतलब चलो आपने बता दिया चॉइस बट मुझे बहुत ज़्यादा कॉलेज का आइडिया नहीं, मुझे नहीं पता कि कौन सी ब्रांच एनबीए ग्रेडेड होती है नहीं होती, किस किस स्कॉलरशिप आती है नहीं आती है, और कैसे एक परफेक्ट और लाइक किसी कॉलेज को हम कैसे बेस्ट तरीके से टारगेट कर सकते हैं। उस केस में तुम क्या कर सकते हो, ठीक है, उस केस में तुम्हें एक नंबर दे रहा हूं, ये नंबर है, ठीक है, इस नंबर पे तुम व्हाट्सएप कर सकते हो। ये तुम्हारे देखो यहां पे क्या होगा, ये मेंटरशिप है, ठीक है, यहां पे जो लाइक एक्सपर्ट्स हैं जो ऑलरेडी पांच चार साल पांच साल से छह साल से यूपीटीयू की काउंसलिंग करवा रहे हैं, बच्चों को बेस्ट से बेस्ट कॉलेज दिलवा रहे हैं, ऐसे भी कॉलेज दिलवा रहे हैं जिनके लाइक देखो तुम्हें हो सकता है प्रेडिक्टर में कॉलेज में वो चांसेस भी नहीं दिख रहे हो, तो ऐसे भी कॉलेजेस तुम्हें अलॉट करवाए जाते हैं इस मेंटरशिप प्रोग्राम में। तो इसका एक चार्ज होने वाला है, वो सारी डिटेल्स तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर तुम इस नंबर पे व्हाट्सएप करना, ठीक है, इस नंबर पे अगर तुम व्हाट्सएप करते हो, बट ये नंबर सिर्फ और सिर्फ जो मेंटरशिप वाली चीज है उसके लिए होने वाला है, इस पे कॉल तुम्हारी नहीं मिल रही होगी, तो तुम्हें सिर्फ व्हाट्सएप करना है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप करना है, ठीक है। तुम्हें जो बेस्ट पॉसिबल कॉलेज हो रहा होगा तुम्हारे रैंक पे, जो तुम्हें यूजुअली नॉर्मल चॉइस फिलिंग से नहीं मिल रहा होगा, वो कॉलेजेस हम काउंसलिंग से अलॉट करवा रहे होंगे तुम्हें, ठीक है, जो बेस्ट कॉलेज बेस्ट ब्रांच तुम्हारे लिए बन रही होगी तुम्हारे रैंक पे। तो इस नंबर पे तुम व्हाट्सएप कर सकते हो कि हाँ यार भैया ठीक है, आप देख लो कि तुम्हारे भी चार साल का सवाल होने वाला है वो चीज। बाकी कोई और डाउट आता है उस केस में तुम हमें इंस्टाग्राम पे रीच आउट कर सकते हो, वहां पे हमसे एक डिस्कशन कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा यूट्यूब के कमेंट्स में तुम अपने डाउट डाल दो, हमारी टीम ट्राई करती है जितने भी बच्चे लाइक डाउट पूछ रहे हैं उनको रिप्लाई करने का, सारी चीजें करने का। मैंने बता दिया, तुम अगर तुम्हें प्रिडिक्शन वगैरह करना है तो तुम्हें कहाँ पे मिल जाएगा चॉइस फिलिंग टूल, अगर तुम्हें लगता है कि नहीं तुम्हें खुद से करनी है उस केस में भी तुम्हारी हेल्प कर दी हमने कि लाइक क्या क्या ऑप्शन तुम्हारे पास होने वाले हैं। तो इसके बाद भी तुम्हारा कोई डाउट बच गया तो उसको कमेंट सेक्शन में डाल दो। तब तक के लिए यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर लो।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.